आज हम बनाने जा रहे हैं अरबी की बहुत ही टेस्टी, लाजवाब, मसालेदार sukhi sabji. आप इस सब्जी को लंच बॉक्स में भी दे सकते हो। इस तरह से अरबी बनाकर देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। अरबी की सूखी मसालेदार सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा किलो अरबी ली है। तो देखिए, इस तरह की बिना गांठ वाली अरबी खरीदिएगा, वो अरबी ज़्यादा टेस्टी होती है। अरबी को हमने अच्छे से धो लिया है क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है। तो पहले हाथ पर और चाकू पर तेल लगा लीजिए ताकि अरबी छीलने के बाद आपको इचिंग ना हो। ये देखिए, इस तरह से हमें अरबी को छील कर तैयार कर लेना है। हमने एक अरबी को छील लिया है। इसी तरह से हम सारी अरबी पहले छील लेंगे और अब हम अरबी को दो से तीन बार अच्छे से पानी से धोएंगे और एक चलनी में मैंने धोकर इसे निकाल लिया है। अब हम एक कॉटन कपड़े पर अरबी को डाल देंगे और इसे अच्छे से पोंछ लेंगे। अरबी को मैं इस तरह से लंबे पीसेस में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे गोल पीसेस में भी काट सकते हो। तो देखिए, इस तरह से लंबा लंबा मैं इसे काट लूँगी। इसी तरह से हम सारी अरबी को कट करके तैयार कर लेंगे। तो चलिए, अरबी तो कट गई है। अब हम एक पैन में दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम सारी कटी हुई अरबी इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हाई पर रखिए और हाई फ्लेम पर हम अरबी को कंटिन्यू चलाते हुए लगभग पाँच से छः मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इससे अरबी में जो मॉइस्चर होगा वो भी निकल जाएगा और अरबी बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होगी। तो चलिए, हमने अरबी को पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे और इसे ढक कर पाँच छः मिनट के लिए पकाएंगे। अरबी को पकाते हुए हमें पाँच से छः मिनट के लगभग हो गया है। हम इसे बीच में चला देते हैं, फिर से ढककर पाँच छः मिनट पकाएंगे। तो हमें फिर से पाँच छः मिनट के लगभग हो गए हैं। अरबी भी अच्छी फ्राई हो गई है। अरबी 90% तक इधर सॉफ्ट हो जानी चाहिए और ये देखिए बहुत ही अच्छी सी क्रिस्पी भी हो गई है। तो हम इसे चेक करके देख लेते हैं। ये देखिए, तो चलिए अब हम अरबी को एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इस तरह से फ्राई करके सब्जी बनाएंगे तो सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब कढ़ाई में एक टेबल स्पून के करीब तेल है, इसमें मैं एक छोटा चम्मच तेल और डाल देती हूँ। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल दीजिए, आधा छोटा चम्मच अजवाइन डाल दीजिए। अजवाइन arbi ki sabzi में बहुत ज़रूरी होता है। एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डाल दीजिए। पहले हम अजवाइन और जीरा को हल्का सा भून लेते हैं। लो फ्लेम रखिए, 10-15 सेकेंड के लिए इन्हें भून लीजिए। तो हमने जीरे और अजवाइन को अच्छे से भून लिया है। अब हम यहाँ एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। यदि लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज को स्किप कर दीजिएगा। अब हम प्याज को मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे या जब तक प्याज का हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता है। तो ये देखिए, हमने प्याज को दो से तीन मिनट फ्राई कर लिया है।
अब हमने यहाँ पर एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन को क्रश करके लिया है। मैंने तीन लहसुन की कलियाँ ली थी और आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया था। आप चाहें तो एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो। दो मिनट के लिए मैंने अदरक और लहसुन को भी प्याज के साथ अच्छे से भून लिया है। इनमें कच्चापन नहीं रहना चाहिए। अब हम गैस की फ्लेम को लो पर कर देंगे और मसाले डालेंगे। मसालों में हमने यहाँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है और लगभग एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर डाल दिया है। मसाले आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। मसाले को भी हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए ताकि मसाले जले नहीं। और अब हम मसालों को तब तक भूनेंगे जब तक कि इनके किनारों से तेल अलग नहीं हो जाता है। और ये देखिए मसाले हमारे बहुत अच्छे से भून गए हैं। तो अब हम इसमें फ्राई की हुई सारी अरबी को डाल देंगे, साथ ही कुछ मसाले और डालेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ स्वाद के अनुसार नमक डाल देती हूँ। मैंने यहाँ लगभग तीन चौथाई चम्मच नमक डाल दिया है। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और लगभग आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ आमचूर का पाउडर डाला है। तो आमचूर का पाउडर डालने से ये सब्जी बहुत चटपटी बनेगी। साथ ही मैंने दो हरी मिर्च भी डाल दी है। हरी मिर्च तीखी वाली है, इसके लिए मैंने इसे बीच में से कट करके डाला है, बारीक कट करके नहीं डाला है। अब हम मसालों को अच्छे से अरबी के साथ पहले मिक्स कर देते हैं और ये देखिए बढ़िया से मसाले अरबी के साथ मिक्स हो गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो पर कर देंगे और सब्जी को ढक कर लगभग छः सात मिनट के लिए पकाएंगे या अरबी जब तक पूरी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। बीच बीच में हमें इसे चला देना है। अभी हमें अरबी को पकाते हुए लगभग तीन चार मिनट हो गया है। sukhi sabji है तो बीच में चलाना बहुत ज़रूरी है, वरना मसाले तले में चिपक जाएंगे। फिर से हम इसे ढककर पकाएंगे। अभी हमें सब्जी को पकाते हुए सात से आठ मिनट के लगभग हो गए हैं और ये हमारी arbi ki sabzi बनकर बिल्कुल तैयार है। तो पहले इसे चेक कर लीजिएगा और ये देखिए अरबी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो बस अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इस सब्जी को पूरी, पराठा, चपाती किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने इस सब्जी के साथ दाल और राइस बनाए थे, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो फ्रेंड्स आप ये रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी arbi ki sabzi है। रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।